हेलो स्टूडेंट्स, हम शुरू कर रहे हैं अपना first chapter reproduction in organisms. Okay, reproduction in organism में आप देखिए सबसे पहले हमें जानने की जरूरत है जो एनसीईआरटी ने फर्स्ट स्टेटमेंट दिया है अपना इनिशियल इंट्रोडक्शन में कि लाइफ स्पैन क्या है। तो ऑब्वियसली जितना थ्रू आउट द टाइम एक ऑर्गेनिज्म लिविंग रहेगा उसे हम लाइफ स्पैन कहते हैं। और उसने फिर एक फोटोग्राफ दिया आपको नेक्स्ट पेज पे और आपसे बोलता है कि चलिए इन सब की लाइफ स्पैन लिखिए। तो मैं यहां पर यह बता देता हूं कि लाइफ स्पैन वेरी करती है। जैसे टर्टल हंड्रेड ईयर्स तक भी जिंदा रह सकता है, एक एलिफेंट है वो एलिफेंट सेवेंटी ईयर्स की एज तक जिंदा रह सकता है बिल्कुल। एक कैट है उसकी भी एक प्रॉपर कोई एज होगी, डॉग्स ट्वेल्व ईयर्स फिफ्टीन ईयर्स तक जिंदा रह सकते हैं, टेन ईयर्स अप्रॉक्सीमेटली टेन टू फिफ्टीन। तो इस तरीके से क्या है, डिफरेंट ऑर्गेनिज्म आप देखें तो उनकी एक लाइफ स्पैन है। वहीं अगर किसी इंसेक्ट की बात करें तो हो सकता है उसकी लाइफ स्पैन सिर्फ ट्वेंटी फोर आवर्स की हो, या एक बैक्टीरिया की बात करें तो बैक्टीरिया भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है पर वन मिनट में क्या कर देता है, डिवीजन शो कर देता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहां पर हम ये कह सकते हैं कि लाइफ स्पैन एक पीरियड है जो ऑर्गेनिज्म कितने समय जिंदा रहा। ये डेफिनेशन है। वैसे तो इस चैप्टर से बहुत सारे डिफरेंट टॉपिक्स हैं जो पूछे जा सकते हैं, ऐसे टॉपिक्स पे जनरली क्वेश्चन बनता नहीं है, लेकिन फिर भी क्या है कि वी आर नॉट अवेयर, कभी भी कैसे भी सीबीएसई एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले, you should always be prepared for it. Next यहां पर रिप्रोडक्शन की डेफिनेशन आपसे जरूर पूछी जा सकती है कभी ना कभी कि रिप्रोडक्शन क्या प्रोसेस है। तो वो एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है जहां पर ऑर्गेनिजम्स प्रोड्यूस करते हैं अपने तरीके के similar of its kind offsprings. Offspring जो वर्ड होता है वो यंग वन के लिए यूज होता है और सिमिलर के लिए इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जो डॉग्स हैं वो पपीज को ही क्या करेंगे, बर्थ करेंगे। ह्यूमन अपने बेबीज को जो है ह्यूमंस को ही बर्थ देंगे। इसे हम एक और टर्म से जानते हैं जिसे हम कहते हैं लाइक बैगेट्स। लाइक मतलब जैसा ऑर्गेनिज्म होता है वैसे ही अपने यंग वन को प्रोड्यूस करता है। ठीक है, देन ऑफस्प्रिंग जो होंगे, जो भी यंग वन होंगे ऑब्वियसली वो ग्रो करेंगे, मैच्योर करेंगे और जब वो मैच्योर हो जाएंगे तो उसके बाद वो भी फर्दर ऑफस्प्रिंग्स करेंगे। ये जो रिप्रोडक्शन का प्रोसेस है फिर ये क्यों जरूरी है? क्योंकि हम ये बात जानते हैं कि थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स से इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म और क्रीचर्स हैं जो इवोल्यूशन में चेंज होते चले जा रहे हैं। तो एक तो पॉइंट आया इवोल्यूशन का, दूसरा पॉइंट आया कि स्पीसीज जो है वो कंटिन्यूअस है। तो रिप्रोडक्शन के लिए हम ये कह सकते हैं ये एक ऐसा प्रोसेस है जहां पर कंटिन्यूटी ऑफ द स्पीसीज, पहली बात तो ये मेंटेन्ड है, और दूसरा यहां पर आप बोलेंगे वेरिएशंस स्पीसीज के अंदर क्या आते हैं? वेरिएशंस आते हैं जब वो एक सेक्सुअल मोड ऑफ Reproduction करते हैं तो। लेकिन एसेक्सुअल मोड ऑफ Reproduction के केस में भी वेरिएशंस आ सकते हैं, दो वो बहुत ही माइनर होते हैं। हाउएवर सेक्सुअल Reproduction केस में वेरिएशन ज्यादा अच्छे से दिखते हैं। तो स्पीसीज की कंटिन्यूटी होना, स्पीसीज में वेरिएशन आना, स्पीसीज का सर्वाइवल, सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड क्या हुआ? सर्वाइवल, जिंदा रहना एट द एंड, ये सब कुछ डिपेंडेंट है किस पर? Reproduction पर। ध्यान रखिए मैंने बोला स्पीसीज, यहां पर मैंने इंडिविजुअल नहीं बोला। इंडिविजुअल अगर वो उसका बर्थ हुआ है तो ऑब्वियसली उसका एंड जरूर होगा। None of the individual is immortal, है ना। लेकिन यहां पर एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, और क्वेश्चन ये होता है कि हम किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म को या फिर एक यूनिसेलुलर सेल को या यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को हम इमॉर्टल क्यों कहते हैं? Why we are saying it immortal? और हो सकता है ऐसा क्वेश्चन पूछते हुए वो आपको अमीबा का एग्जाम्पल दे दे और अमीबा से पूछे कि अमीबा को हम इमॉर्टल कैसे कह सकते हैं। आंसर इसका बहुत सिंपल है, क्योंकि अमीबा क्या करता है, फिजन टाइप ऑफ अपना asexual mode of reproduction show करता है। मैं अभी आगे आपको पढ़ाऊंगा कि फिजन कैसे होता है। वैसे कुछ चीजें आपको ऑलरेडी लोअर क्लासेस में आप पढ़ चुके हैं। तो क्या होता है कि एक इस तरीके का अगर सेल है और वो डिवाइड कर जाए दो तरीके की डॉटर सेल्स में, है ना। मैं क्लियरली अगर आपको दिखाऊं यहां पर, तो एक अमीबा का ये सेल है और वो डिवाइड कर जाए दो तरीके की ये डॉटर सेल्स में, तो अब मुझे बताओ कि इसमें डेथ कहां हुई ऑर्गेनिज्म की? ऑर्गेनिज्म की तो यहाँ पे डेथ ही नहीं हुई, वो तो सिर्फ फर्दर दो डिफरेंट यंग वंस में डिवाइड हो गया। तो हम यहां पर इसलिए बोलेंगे इसको कि ये इमॉर्टल है, इसकी लाइफ कंटिन्यूटी चलती चली जा रही है, ठीक है। बट ऑब्वियसली कॉन्सेप्चुअली देखें तो कोई भी ऑर्गेनिज्म जो लिविंग है वो डेड होगा ही होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट यहां पर मोड ऑफ Reproduction देखें तो दो मोड ऑफ Reproduction है, एसेक्सुअल मोड ऑफ Reproduction और सेक्सुअल मोड ऑफ Reproduction. ये आपको बात ऑलरेडी पता है। सेक्सुअल मोड ऑफ Reproduction में दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, parent number one and parent number two. Parent number one let us suppose males हैं, तो वहां पर गैमेट्स प्रोड्यूस होते हैं, और गैमेट्स कौन से हो गए यहां पर मेल्स के केस में, ह्यूमंस का ही एग्जांपल ले लेते हैं हम, तो स्पर्म गैमेट हो गया। इधर फीमेल्स में ओवम गैमेट हो गए, ठीक है। एंड अल्टीमेटली इन गैमेट्स का क्या होता है, फ्यूजन होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, फर्टिलाइजेशन। ये जो फर्टिलाइजेशन होगा इससे बनने वाली जो सेल होगी इसे हम क्या बोलेंगे, जाइगोट। सिंपल है, ये फ्यूजन ऑफ दी दो तरह के गैमेट से बनेगी, तो ऑब्वियसली इसमें जो है जो कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी वो भी यूनिक होंगी। लेकिन जब एसेक्सुअल मोड ऑफ Reproduction बोलते हैं तो यहां पर एक सिंगल इंडिविजुअल ही इन्वॉल्व होता है। ये छोटा सा पॉइंट है, डिफरेंसेस हम आगे देख लेंगे, एग्जाम में जनरली इसके डिफरेंसेस आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स।
अब आते हैं एसेक्सुअल मोड ऑफ Reproduction और उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। चैप्टर भी हमारा दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक है एसेक्सुअल मोड ऑफ Reproduction और उसके टाइप्स, और दूसरा है sexual mode of Reproduction and उसमें जो है फर्दर प्लांट्स और एनिमल्स को डिस्कस किया है। इसका जो फर्दर डिटेलिंग है वो चैप्टर नंबर 2 एंड चैप्टर 3 में रिस्पेक्टिवली करी गई है। जहां चैप्टर नंबर 2 प्लांट्स के रिस्पेक्ट में है, वहीं चैप्टर नंबर 3 ह्यूमंस के रिस्पेक्ट में पूरा चैप्टर देखा जाएगा। हम उसको डिटेल में पढ़ेंगे आगे। अब देखते हैं एसेक्सुअल Reproduction की कैरेक्टरिस्टिक्स आपसे पूछी गई तो क्या लिखेंगे। सबसे पहला पॉइंट जो मैंने अभी पीछे बताया कि यहां पर सिंगल पेरेंट ही इन्वॉल्व होगा, कॉमन सी बात है। दूसरा पॉइंट है कि जो ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस होंगे वो क्लोन्स होंगे। अब इससे क्या मतलब है, क्लोन से आपका क्या मतलब है? देखिए क्लोनिंग आपने पढ़ा होगा, सुना होगा। जनरली स्टूडेंट्स को यहाँ पर डॉली शीप का एग्जाम्पल तो पता ही होता है कि वो क्लोनिंग से बनी थी। ह्यूमन क्लोनिंग भी हुई है और क्लोनिंग पे बैन भी है, लेकिन ये वर्ड क्लोन का मतलब क्या है? इस वर्ड का मतलब है आइडेंटिकल कॉपी, बिल्कुल एकदम आइडेंटिकल कॉपी जब पेरेंट्स की बनेगी एकदम एक जैसी, तो उसे हम बोलते हैं क्लोन। टेक्निकली इसकी जो डेफिनेशन एनसीईआरटी ने लिखी है वो है मॉर्फोलॉजिकली और जेनेटिकली सिमिलर, मतलब जेनेटिक मेकअप भी सेम है और दिखने में भी, मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स में भी, मॉर्फोलॉजी का मतलब हुआ एक्सटर्नल फीचर्स जो अपीयरेंस के हैं, उन मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स में भी ये क्लोन है, आइडेंटिकल कॉपीज हैं। ठीक है, तो जो एसेक्सुअल Reproduction से ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होंगे वो बिल्कुल आइडेंटिकल कॉपी होंगे, क्लोन होंगे। समझ में आया? इस तरीके का एसेक्सुअल मोड ऑफ Reproduction कहां देखा जाता है? जनरली यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में देखा जाता है। वैसे तो प्लांट्स और एनिमल्स में भी एसेक्सुअल मोड ऑफ Reproduction होता है, ये आपको बताऊंगा मैं किस तरीके से organisms asexual mode of reproduction कर सकते हैं ह्यूमंस में भी। बाकी यहां पर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स, प्रोटिस्ट, मोनेरा, इस तरीके के ऑर्गेनिजम्स में जनरली ये unicellular, uh, asexual mode of reproduction देखा जाता है। ये एग्जांपल्स भी हैं। देन आप देखिए कि जो ये सेल डिवीजन है वो अपने आप में ही Reproduction है। जैसे कि मैंने अभी अमीबा का एग्जाम्पल लिया था, अभी पिछली स्लाइड में मैंने बताया कि ये अमीबा क्या करेगा, फर्दर दो टाइप्स में सेल्स में डिवाइड कर जाएगा यंग वंस में। तो क्या ये एक डिवीजन का जो प्रोसेस है, एसेक्सुअल मोड ऑफ Reproduction का जो प्रोसेस है, ये अपने आप में ये नहीं बताता कि दो सेल बन गई, तो ये तो Reproduction का मोड भी होगा एक तरीके से। ठीक है, और कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है एसेक्सुअल मोड ऑफ Reproduction की? सबसे पहली बात, गैमेट्स क्या बनते हैं यहाँ पर? गैमेट्स का फॉर्मेशन है? बिल्कुल भी नहीं है। सिंपल सा पॉइंट। क्या कहीं फर्टिलाइजेशन हो रहा है? अरे जब गैमेट्स ही नहीं बन रहे तो फर्टिलाइजेशन कैसे होगा? फर्टिलाइजेशन भी नहीं हो रहा। क्या जाइगोट बन रहा है यहां पर? ऑब्वियसली जाइगोट का फॉर्मेशन भी नहीं है। ठीक है, और इसमें क्या होगा कि जो डॉटर सेल्स बनेंगी वो बिल्कुल क्या है, आइडेंटिकल है, क्लोन है, तो क्लोन डॉटर सेल्स।
ये बात तो हमने पहले भी देख ली है पीछे पॉइंट्स में। तो इस तरीके से आप ध्यान रखिएगा कि एसेक्सुअल मोड ऑफ Reproduction क्या है, उसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट यहां पर हम डिस्कस करेंगे कि types of asexual mode of Reproduction क्या है। आपकी एनसीईआरटी ने अच्छे से ये पॉइंट वाइज आपको टॉपिक दिया है, प्लस फोटोग्राफ से भी आपको समझाया है कि different kinds of asexual mode of Reproduction कैसे हैं। सबसे पहला देखेंगे इसमें बाइनरी फिजन। ये सबसे आसान है, सबसे इजी है। बाइनरी फिजन में होता क्या है, एक ऑर्गेनिज्म है, अगेन अमीबा का डायग्राम बना रहा हूं मैं, और वो डिवाइड कर गया, दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड करके अपना दो डॉटर सेल बना लेगा, है ना। तो ये सिंपल बाइनरी फिजन होता है, सिंपल डेफिनेशन है। लेकिन एक्चुअली में इसकी डिटेलिंग भी है और टाइप्स भी हैं, हम इसको फर्दर देखेंगे। दूसरा है बडिंग। बडिंग आपने सुना होगा, हाइड्रा के केस में क्या होता है कि भाई इस तरीके से एक पूरा हम हाइड्रा बनाते हैं ऐसे, और उसमें एक एक्सटेंशन आउटग्रोथ ग्रो करने लगती है, और वो जो आउटग्रोथ होती है वो बड होती है, पेरेंट प्लांट से या पेरेंट से वो अटैच होती है, और जब वो हट जाती है, जहां भी वो प्रोपेग्यूल करेगी वहां पर वो अपने आप में एक नया इंडिविजुअल बना लेगी। फ्रेगमेंटेशन, किस तरीके से कोई ऑर्गेनिज्म डिवाइड करके अपने एक फ्रेगमेंट को ही नया इंडिविजुअल बना ले, या फिर vegetative propagation. Generally vegetative propagation plants में देखा जाता है, इसका भी मैं टाइप्स और डायग्राम के साथ आपको जरूर इसको पूरी तरह से समझाऊंगा। देन स्पोरोजेनेसिस, कैसे स्पोर्स बन जाते हैं और स्पोर्स वो जहां जहां जाते हैं कैसे वो एक नए इंडिविजुअल में डेवलप कर जाते हैं, उसे हम कहते हैं स्पोरोजेनेसिस। तो स्टूडेंट्स आई होप आपको एसेक्सुअल Reproduction अच्छे से समझ में आया। अब आने वाली अगली वीडियो में हम देखेंगे types of asexual Reproduction. Thank you so much.